हाउसफुल में बॉबी देओल थे, पता है आपको, मज़ा आया था। पर एट प्रेजेंट जो बॉबी देओल का लेवल है, जो एक सॉन्ग छोटी सी झलक हो या फिर एनिमल का वो जो बस पंद्रह एक मिनट का पार्ट हो, जो अपना हाई लेवल स्टारडम उन्होंने बनाया है ना, तो वो वापस हाउसफुल में होंगे वो वाले बॉबी देओल जिस जिनका हाइप खतरनाक है, जिनका स्वैग है, जिनका स्टारडम है, वो होंगे तो मज़ा आएगा ना, करेक्ट है। पर अगर मैं ये बोलूँ कि Housefull 5 में अगर Sunny Deol है तो क्या पता और मज़ा आए। जी हाँ दोस्तों, ये कोई ख्याली पुलाव नहीं है। अकॉर्डिंग टू लेटेस्ट रिपोर्ट्स ऐसा बोला जा रहा है कि देयर इज़ हाई चांस कि AKSHAY KUMAR की जो Housefull 5 है, Sunny Deol ने, आ, Sunny Deol को ज्वाइन किया गया है। नाडियाडवाला, क्या आप लोग जानते हो कि हाउसफुल जो है फ्रेंचाइजी 5 में Sunny Deol भी है, ऐसा बोला जाता है। अभी एक लेटेस्ट रिपोर्ट सामने आई है। डोंट वरी, ये कोई व्यूज़ के लिए बनाया हुआ वीडियो नहीं है। मैंने सच में पहले मुझे भी लगा था, कुछ लोगों ने कमेंट किया कि भाई इसके बारे में सच बोलो, जो सच है वो एट प्रेजेंट सही में ऐसे ट्रेंडिंग आ रहे हैं। और ऐसी बातचीत भी हुई है कि देयर इज़ हाई चांस कि obviously AKSHAY KUMAR is the lead, RiteishDeshmukh तो होंगे ही, हाउसफुल है तो, और Sunny Deol भी है। अब बॉबी देओल और वो जॉन अब्राहम वगैरह जो ओवरऑल मैंने सुना तो था कि सब लोग होंगे उसमें, एक बड़ा यूनिवर्स टाइप वो बनाना चाहते हैं। 375 करोड़ इज़ द बजट, ये तो आपको पहले ही पता है कि हाँ, ये भी फ्र-, सिर्फ फ्रेंचाइजी नहीं है, ये मोस्ट एक्सपेंसिव कॉमेडी मूवी है जिसमें एक्शन ज़्यादा है। हाउसफुल इस बार जो है वो जो कॉमेडी है सिर्फ कॉमेडी नहीं है, एक्शन भी है, इसलिए इन लोगों ने बजट ज़्यादा रखा है। ये starcast की वजह से नहीं है बजट ज़्यादा, तो ये एक प्लस पॉइंट है। पर अब एक्शन है और Sunny Deol भी है, ऐसा बोला गया है। अब देखो कुछ लोग बोलेंगे भाई कॉमेडी है, सनी पाजी क्यों है ऐसा वैसा, तो मैं आपको बता दूं कि भाई यमला पगला दीवाना जैसी ऐसी बहुत सी फिल्में हैं जो जिन्होंने बहुत अच्छी Sunny Deol जी ने कॉमेडी की है, एंड उनका भी भाई देओल्स का अच्छा खासा एकदम चल रहा है ना अभी, सो अच्छी बात है ये, मेरा ये मानना है। एंड या I am so happy for AKSHAY KUMAR obviously. Housefull, हाँ यार हाउसफुल मैं भूल गया एक मामले में कि वो याद है वो 25 में आ रही है ना या 24 में नहीं, सो या लेकिन ये न्यूज़ कंफर्म है जो आप लोग बोल रहे हो ना कि मैं भी थोड़ा सा डाउटफुल हो था उस पर, पर अब ये नहीं पता कि वो कैमियो रोल है या मेन रो-, अ, मतलब मेन लीड यानी कि AKSHAY KUMAR इतना ही रोल है या कैमियो ये नहीं पता। सुना तो मैंने है कि उनसे कैमियो की बात नहीं हुई है। अच्छा खासा रोल है मतलब वो उनकी भी फ़िल्म है। तो मैं ज़्यादा एक्साइट हूँ एक्चुअली एंड या ये this is not a fake news channel subscribe नहीं किया है तो कर लीजिए शेयर करो यार वीडियो को, ये ये कंफर्म न्यूज़ है। अब देखना ये है कि ये नाडियाडवाला ने तो थोड़ा डिक्लेयर करना भी चाहिए ना Housefull 5 की स्टार कास्ट फाइनल अभी तक उन्होंने किया ही नहीं है कंफर्म कि भाई मतलब अक्षय और रितेश बस इतने ही है। उसमें लीड एक्ट्रेस वगैरह मतलब कंफर्मेशन यानी कि एक पूरा कभी कभी पोस्टर आता है या समथिंग पर अभी मूवी को टाइम है ना तो पर ये न्यूज़ झूठी नहीं है भाई this is confirm.